को। तू चैंपियन है क्या? तो फिर मुझे हरा, फिर तू चैंपियन होगी। आजा। हाँ।
जेरार्ड, मुझसे दूर रहो।
सर आ गए क्या?
सर तो सुबह ही आ गए।
कोई परेशानी है
बहुत टेंशन में लग रहे हैं सर।
सर?
जिसकी मौत हुई है वो इरिंजाल कुड़ा का जॉनी है। एक साधारण व्यापारी है जो अक्सर दुबई आता जाता रहता है बिजनेस के सिलसिले में। इस बार वो एयरपोर्ट से घर की तरफ जा रहा था। तुम्हें क्या लगता है?
ही से कैरियर।
घटना के दौरान जो गाड़ी वहां खड़ी थी उसे वहां से ले जाया गया था।
हम्म
मुझे ज़्यादा याद नहीं है।
तुम्हें याद नहीं है? तुम किसी को भी कार दे देते हो।
ज़्यादा सौदेबाजी नहीं हुई थी। वो उसे टेस्ट ड्राइव के लिए ले गया था और वापस आया ही नहीं। मैंने पुलिस में कंप्लेन दर्ज की थी। और सर मुझे धमकाने की कोशिश मत कीजिए, मैं एक बहुत लंबे समय से यहाँ पर काम कर रहा हूँ।
काम शुरू करके मेरे को ज़्यादा समय नहीं हुआ है। इसको गाड़ी में डालो।
सर नहीं सर, पैट्रिक यहाँ आया था जो हमेशा जॉर्ज के साथ रहता है सर। आप उसे जानते हैं ना सर?
पिछले एक महीने में लगभग तीस केस पकड़े गए। हर दिन लगभग सौ किलो गोल्ड कानूनी रूप से यहाँ से जाता है और इससे कहीं ज़्यादा गैर कानूनी रूप से। इस गोल्ड के बिजनेस में फ़ायदा काफ़ी कम है क्योंकि ये कम फ़ायदे वाला बिजनेस है। तो हम क्या करें?
हम फायदा बढ़ाने की सोचेंगे।
यस, देखो इंडिया के सबसे बड़े जो सोने के व्यापारी हैं वो केरला में हैं।
हम्म
सिर्फ त्रिचूर और एर्नाकुलम के शॉप में लगभग डेढ़ सौ से दो सौ किलो गोल्ड आने वाले हर दिन में बेचा जाता है। अब इतना सारा गोल्ड आता कहाँ से है? तो यहाँ पर जॉनी जैसे लोगों का रोल सामने आता है। जॉनी जो जॉर्ज के लिए एक कैरियर था, उसने किसी और के लिए काम किया था। उन्होंने उसको मार डाला और सोना ले लिया। साथ ही कई लोगों के लिए ये एक चेतावनी है।
सर, हम जॉर्ज के खिलाफ ज्यादा देर तक टिक नहीं पाएंगे सर।
कोशिश करके देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं।
जी।
जॉर्ज भाई अपनी गाड़ी हटाओ, लड़कों को पता नहीं गाड़ी की कीमत, बर्बाद कर देंगे।
हाँ सही कह रहे हो। चलो उन्हें मेरी हैसियत का अंदाजा तो होगा।
हम्म
मैं देखना चाहता हूँ कि किसमें इतना दम है जो मेरी गाड़ी पर बॉल मारे।
हम्म हम्म हम्म
सुनो, गाड़ी हटा लो, लड़के शरारती होते हैं, कुछ हो गया तो नुकसान अपना ही होगा।
Ball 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 इधर इधर।
आने दो, आने दो। हाँ ठीक है ठीक है, चलो।
नहीं नहीं
उसे फाउल कहने के लिए कहो।
ठीक नहीं है, ऐसे मत करो यार।
देखो ये गोल होगा।
Come on come on.
तुमको लगता नहीं कि सावधानी से खेलना चाहिए? नहीं तो पेनल्टी वसूलने के लिए हमको आना पड़ेगा।
लगता है तुम नए हो, मेरे ऑफिस में आ जाओ।
तुम्हारे ऑफिस में जो लोग दावत का मजा लेने आते हैं उनमें मेरी गिनती मत करो। बैठ जाओ गाड़ी में।
अपनी गाड़ी हटा लो, मुझे खेलने दो। तुम्हें जो भी बात करना है बाद में करना, अभी तो मैं सर कह रहा हूं, अगर ज्यादा हेकड़ी दिखाई ना तो मुंह पर थूक कर कहूंगा कि दफा हो जाओ।
इतना घमंड क्यों है तुम में? एक तो गैर कानूनी काम करते हो और ऊपर से घमंड दिखाते हो। बैठ जाओ गाड़ी में।
चलते बनो यहां से, चलो जाओ। ए!
सर।
श्रीनिवासन, तुम यहाँ भी एनकाउंटर का खेल खेलो, यह मुमकिन नहीं है। जॉर्ज का जवाबी हमला तुम सह नहीं पाओगे।
सर, प्रूफ है मेरे पास और मैं उसे मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करूंगा।
श्रीनिवासन तमिलनाडु से है, उसे यहाँ के तौर तरीके नहीं मालूम।
हम्म, तमीज से पेश आना चाहिए था। अब तो तुझे सजा भुगतनी ही पड़ेगी।
इससे गलती तो हो गई है, पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इसे माफ कर दें।
हाँ, आज तूने जो कुछ भी किया है उसे मैं सूद समेत लौटाऊंगा। आ जाओ। हाँ, आओ बैठो।
तू क्यों ऐसे चुपचाप बैठा है? खाना तो ठीक से खा। हम्म बेटा, अगर तुम ठीक से खाना नहीं खाओगे तो अपने पापा का बिजनेस कैसे संभालोगे बोलो?
मैं बिजनेसमैन नहीं बनूंगा।
फिर क्या?
मुझे तो पुलिस बनना है।
एक दिन मौत आएगी, याद रखे इंसान, इस जीवन काल के तेरे काम महान। अच्छे कर्म कर आलस किए बिना। एक दिन मौत आएगी, याद रखे इंसान, इस जीवन काल के तेरे काम होंगे महान। अच्छे कर्म कर आलस किए बिना।
सर, उस दिन जॉर्ज पीटर को गिरफ्तार करने गए चार पुलिस वालों में से तीन मारे जा चुके हैं, श्रीनिवासन सर समेत। वो पहले रिश्वत देकर काम करवाते थे, लेकिन अब वो अपनी ताकत से पूरा कर लेते हैं। जो सब कुछ कंट्रोल करता है वो जॉर्ज पीटर है।
हम्म,
मुझे पता है अब वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। हम उसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते सर।
अपने हिसाब से मैं कुछ करता हूँ।
यही बात श्रीनिवासन सर ने भी कही थी।
अच्छी क्वालिटी वाली चीजें आजकल मिलती कहाँ हैं? हमें धनिया और मिर्च खरीदनी पड़ती है और उसे पीसना पड़ता है। माँ इस बारे में बहुत खास ख्याल रखती है और कहती है कि मैं जो भी पकवान बनाती हूँ उसमें वो गुण होता ही है। हाँ, मैं तुम्हें बाद में फ़ोन करता हूँ। खाना अगर अच्छा है तो यहाँ भेज देना। है, हम तुम्हें क्या खिलाते हैं?
सर।
अरे मैंने तुम्हें सर कहने से मना किया है ना।
जॉर्ज भाई,
आ गए लाइन पे। हाँ आप बताओ, हम तुम्हें क्या खिलाते हैं?
जॉर्ज भाई मुझे माफ कर दो।
तुझे तो पता है कि मेरे बिजनेस की दुनिया में गलती की माफी नहीं, सीधे सजाए मौत है।
जॉर्ज भाई, मेरी बहन की शादी के लिए और कोई रास्ता नहीं था, इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके जेब में भर के यहां से सोना ले जाता था।
और तेरी बहन की शादी हुई?
हाँ हो गई।
हाँ हो गई, और तूने मुझे बुलाया भी नहीं।
भाई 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 नहीं भाई भाई आ, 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 भाई भाई क्या कर रहे हो भाई भाई क्या कर रहे हो? आ, आ, आ,
ओ, प्रार्थना से हर पाप से मुक्ति मिल जाती है। आज शाम को मैं उपवास रखूंगा। हम्म। एक दिन मौत आएगी, याद रखे इंसान, इस जीवन काल के तेरे काम होंगे महान। अच्छे कर्म कर आलस किए बिना, एक दिन मौत आएगी, याद रखे इंसान।
दोनों मृतक एक साथ हत्या और चोरी किया करते थे, अब उन्हें एक साथ दफनाया भी जा सकता है।
लोग इस पर सवाल उठाएंगे, है ना?
डेफिनेटली। ये सिर्फ एक हवा का झोंका है, अभी तूफान आना बाकी है।
Let's see. इस बैच से ब्लेड तुमने किसको दिया था?
आ, मैंने इस बैच को पहले कभी नहीं देखा।
मैं जानना चाहता हूं कि इसे किसने खरीदा।
वो हॉस्पिटल के अलावा कुछ नर्सिंग होम और कुछ प्रैक्टिस करने वाले डॉक्टर्स भी इसे खरीदते हैं।
मुझे उन सभी डॉक्टर्स की लिस्ट चाहिए।
सर ये काफी मुश्किल होगा।
मुश्किलों के लिए मैं तैयार हूं।
अब
नुकसान सिर्फ तुम्हारा नहीं है। अगर तुम इसके लिए एक दूसरे को मारने का इरादा रखते हो तो फिर कुछ नहीं बचेगा।
मुझे भरोसा नहीं है तुम पे।
ए मार्को, अगर मैंने ये किया ना तो मैं कबूल करने में गर्व महसूस करूंगा। मुझ में इतना दम है।
अब्राहम, बस देखो, अगर मार्को यहाँ आया है तो मेरी रिक्वेस्ट पर, इसके दिल में मेरे लिए इज्जत है इसलिए।
बिजनेस को बढ़ाने के लिए इस डेविड को जॉर्ज को मारने की कोई ज़रूरत नहीं थी। जिस मंगलोरियन ने तुम्हारे पापा को मारा था मार्को सर, उसके सीने पर गोली मारने के लिए जॉर्ज मुझसे मदद मांगने के लिए आया था। युद्ध शुरू होते ही जॉर्ज उसके हाथ पकड़ लेता था और दिखाता कि वो शुरू होने वाला है। जब वो खत्म हो जाता तो अपने हाथ ऊपर उठाकर हंसता। <laughs>
किसने मारा और किस लिए?
यही तो, यही पता लगाने की ज़रूरत है। हम सभी को जानना है कि जॉर्ज की हत्या किसने की। जो भी है वो हमसे ज़्यादा खतरनाक है।
क्या मैं जाऊं सर?
ठीक है।
अगर आपके पास दिमाग है तो उसका इस्तेमाल करने का वक्त है। मार्को को मारने से कुछ भी खत्म नहीं होगा।
तुम्हें कितने पैसे मिल रहे हैं?
ये समय मुझ पर शक करने का नहीं है। मैंने जो कहा है उससे ध्यान से सोचो। मुझे दोनों की ज़रूरत है। इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारे बेटे के कातिल को छोड़ दें। ये सिचुएशन क्रिएट किसने की? कौन है इसके पीछे?
डेवी ने सड़क के बीचों बीच तीन लोगों को मार डाला। उसने सोचा कि कोई गवाही नहीं देगा, लेकिन वो गलत था। पाला से किसी जॉनी ने कॉल किया और गवाही दी। उसने उसे टक्कर मार दी। भले ही वो सुप्रीम कोर्ट तक ले गया हो, लेकिन वो फंस तो गया। आज वो जेल की सज़ा काट रहा है। वो इस वक्त अस्पताल में है, ये दावा करते हुए उसके मानसिक रोग का इलाज चल रहा है। वो वहीं से अपना काम करवाता है। अब्राहम जो अभी अभी मरा है उसका सबसे बड़ा बेटा है। कहा जाता है कि भगवान अच्छे लोगों को जल्दी अपने पास बुलाता है। उसके साथ भी ऐसा ही हुआ। तो जिसे इस धरती को बहुत बाद में छोड़ना था वो अब मर चुका है।
William, my heartfelt condolences to you. क्या ये मार्को ने किया?
नहीं, ईसा ने। ईगल ईसा। <laughs> मैंने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुना है। अगर खेल दिलचस्प है तो बिना पक्ष लिए खिलाड़ियों की वाहवाही करनी चाहिए।
अगर आप अपना कानून लागू करने की सोच रहे हैं तो हम पुराने पुलिस ऑफिसर्स की तरह दूर से नहीं देखेंगे आपको।
हमें यहाँ रेफरी की ज़रूरत नहीं है। चलो।
वो, वो बारिश के दौरान आया था। उसकी गर्दन पर एक चेन थी सेंट मिखाइल लॉकेट के साथ, और मैं कुछ नहीं जानता हूं sir.
I need a list of doctors from all the hospitals in the city, especially a person who wasn't on duty on last Monday afternoon. A man who predominantly uses his left hand than his right. A born left-hander, a lefty.
Narad और शकुनी दोनों का एक प्लान है ये पैट्रिक। उसने किसी ऑपरेशन का प्लान बनाया है। अपनी गन लाए हो तुम?
सर।
सबसे मुश्किल काम होता है किसी का पीछा करना। उसका सबसे कीमती सर मेरे आगे फ्रांसी। ए, मेरा हिसाब गलत नहीं हुआ। हमारे आदमी चारों तरफ हैं। वो जो भी है वो उसकी तलाश में आएगा। कब और कैसे ये हम नहीं जानते। बाद में करता हूँ। Come on man, I am waiting.
ये सामने कारें देख रहे हो तुम? ये सभी उसके ही आदमी हैं, लेकिन इनके बीच में एक मुखबिर है। Hey, Patrick! Shit, लग ही रहा था मुझे। Patrick, who was that? Did you see him?
क्या तुम्हें मेरी मौत के समय जवाब चाहिए? Yes, I know do. मैंने उसे बहुत करीब से देखा है।
Then tell me.
पहले तुम मेरी जान बचाओ, नहीं तो मुझे पता है <laughs> तुम खुद ही मुझे मार डालोगे।
पैट्रिक, कौन था वो? बता ना यार।
मैं जैसा कह रहा हूँ करो।
हाँ हेलो, स्केच आर्टिस्ट और मजिस्ट्रेट के बयान दर्ज करने के लिए उन सबको फौरन मेडिकल कॉलेज लेकर आओ।
ए, मेडिकल कॉलेज में नहीं इस सिटी में कई अच्छे हॉस्पिटल्स हैं।
सर। ठीक है सर।
Okay Patrick.
Yes sir.
सुनो, अब इन सबको भेज दो।
Okay sir.
Each and every corner should be under our control.
Okay sir.
किसी को भी अंदर मत आने देना उनकी जांच किए बिना। खास तौर से गाड़ियों की जांच करो जो गेट के अंदर आती हैं।
चलिए चलिए चलिए।
चलो बेटा।
Patrick, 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 who has done this to you? Patrick, I am asking you, who has done this to you? Come on, come on, bloody hell, Patrick, बताओ किसने किया ये?
सर।
पैट्रिक।
सर प्लीज अब बाहर जाइए प्लीज।
ओके।
अब ये पूरी जगह हमारे कंट्रोल में है सर।
हम अपने आसपास की परछाई पर भी भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि उजाला होते ही वो गायब हो जाती है।
Let's start. One, two,
Jenny, Jenny, वो लड़की वाकई स्ट्रांग है।
three, four,
अगर तुम नहीं कर सकती हो तो बताओ मुझे।
five,
ए, तुम शांत रहो। हमेशा जीतने वाले की तारीफ होती है, गिरने वाला उठता है तो विजेता होता है।
six, seven,
You you can do it Jenny, come on come on.
eight,
Jenny, right side attacking, she is a left hander.
nine.
उसकी राइट साइड वीक है, उसका फायदा उठाओ।
Mike please.
Come on, go. Point, point, and go. Point, point. She is winner.
किस्मत अच्छी थी, तुम बच गई। जानती हो जब मैं छोटा था मैंने कितने सारे कॉम्पिटिशन जीते हैं।
माइक, तुम कितने बेरहम हो। तुम साथ में थे शायद इसलिए मैंने अपना कॉन्फिडेंस खो दिया।
मैंने तो ऐसा कहा था कि तुम घायल ना हो जाओ, क्योंकि मैं एक डॉक्टर हूं ना।
तुम जिसके काबिल हो ऐसा कुछ करो। मैं बहुत थक गई हूँ, मुझे सोने दो। ध्यान से गाड़ी चलाना।
ओह, मुझे मत सिखाओ गाड़ी कैसे चलानी है। तुम जैसे कोई बूढ़ी दादी हो, इसी वजह से तुम्हारी पिटाई हुई।
माइक,
ए, कैसे चला रहा है?
अबे कहाँ देख के गाड़ी चला रहे हो? मेरे सीने पे चढ़ा दो। तुम्हारे बाप का राज है ना इस रोड पे। दो दो आंखें दिए ना भगवान ने, गाड़ी देख के क्यों नहीं चलाते हो तुम लोग? बेवकूफ कहीं के।
<laughs> मिस्टेक उसकी थी है ना?
माइक। Thanks मुझे जिंदा लाने के लिए।
मेरी बच्ची।
<laughs> हाँ, कांग्रेट्स।
Thank you.
<laughs>
हम्म।
तुम अंदर नहीं आ रहे?
नहीं।
ये सब तो कब से चल रहा है। यहाँ तुम्हारे लिए कौन पर आया है? आखिर तुम ये क्यों कर रहे हो?
माँ, मैं तुम्हारी जिंदगी में दखल नहीं दे रहा, मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहता हूँ, इसलिए मुझे ऐसा ही रहने दो।
जेनी के लिए एंथनी उसके पिता की तरह हैं।
लेकिन वो हमारे सगे पिता नहीं है ना।
आ, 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 साले साहब, ए, तुम डॉक्टर हो? अरे भैया क्या कर रहे हो? जब से देख रहा हूं तुम लिखे ही जा रहे हो। अरे जांच काहे नहीं करते हो?
तुम कौन हो?
जांच करोगे तब पता चलेगा ना कि हम कौन हैं।
इसे अंदर आने किसने दिया?
<laughs> अंदर बाहर के छोड़ो और इनकी जांच करो, सांस लेने में तकलीफ है।
अरे आपको दिखाई नहीं देता, हम इसे ऑक्सीजन दे रहे हैं, आप जाइए बाहर जाइए।
अरे बहन जी, यहाँ कोई दूसरा काबिल डॉक्टर नहीं है क्या? हमको लगता है ये इनकी मौत का कारण बनेगा।
ए, तुम बाहर जाओ।
मैं यहाँ का डॉक्टर हूँ।
हाँ जाता हूँ भाई।
तो फिर तुम बाहर जाओ।
हाँ, मेरी दूसरी बीवी का एक ही भाई है जो यहाँ लेटा है और लेटे लेटे मौत का इंतजार कर रहा है। साले साहब ऐसे घूरो मत। साले साहब, अरे डॉक्टर भैया कम से कम एक एक्सरे तो ले लो। साले साहब बुला रहे हैं। क्या हुआ साले साहब? आ? आ, आ, आ,
हमारी जिंदगी चाहते हो तो चुपचाप चले जाओ, बेवकूफ कहीं के।
आ,
पहले ये बताओ तुम्हें बीमारी क्या है?
मुझे खांसी है।
ए, ऐसा मत करो, क्लिनिक है, सरकारी अस्पताल नहीं है। हा? कब से शुरू हुआ ये?
एक महीना हो गया।
अरे तो तुम्हें इतनी खतरनाक खांसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए था ना। बोलो और क्या तकलीफ है?
चलता हूँ तो मेरे पैर में दर्द होता है।
ओह,
एम आर आई करवाना पड़ेगा।
इसके लिए एम आर आई ठीक रहेगा।
Um, सुनो, हाँ, ये आई सी यू वाले
माइकल, मेरे साथ आओ।
हाँ।
कल डिस्चार्ज है। ओके, तो
तुम में रिस्पॉन्सिबिलिटी की कमी है।
ठीक है।
जब कोई कैजुअलिटी में आता है तो मैंने तुम्हें जरूरी टेस्ट और स्कैन लेने के लिए नहीं कहा था?
हाँ, लेकिन अगर ये जरूरी है तो ना।
सुनो माइकल, अगर तुम टेस्ट लिख सकते हो तो लिखो। कैजुअलिटी विभाग के पास एक टारगेट होता है, अगर दूसरे डॉक्टर ऐसा कर सकते हैं तो तुम भी कर सकते हो, नहीं तो जेम्स को तुम्हारे मामले में बोलना पड़ेगा और ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। बाकी सबको बुरा ठहरा कर खुद को अच्छा बनाने की कोशिश मत करो, समझे? हाँ।
हुस। हुस। तैयार? One, two, three. एक कराटे सीखने वाला एक कलाकार भी होता है। वो न सिर्फ किसी के शरीर से जीत सकता है बल्कि उसका दिमाग भी। क्या आपने सुना है Jackie Chan, Bruce Lee, Jet Li, Tony Jaa? है? विश्राम। आप लोग बहुत भाग्यशाली हो जो आपको कोच के रूप में मेरे जैसा कोई मिला है। एक खिलाड़ी के रूप में आप पैसे, शोहरत और सम्मान सब कुछ हासिल कर सकते हो। आपको काफी अवार्ड भी मिलेगा और उसे कैसे हासिल करना है यह तरीका सिर्फ मैं ही जानता हूं, और यही बात मुझे दूसरे कोच लोगों से अलग बनाती है।
तो आपको आज तक ट्रॉफी क्यों नहीं मिली भाई?
क्या भाई?
सॉरी।
अबे, अबे, तैयार? One, two.
Sir, मुझे आपसे एक बात पूछनी है। मेरे बेटे का हाथ टूट गया, कौन जिम्मेदार है इसका बताइए?
वो तो प्रैक्टिस के बीच हुआ, सच में ये पहली बार हुआ है।
नहीं, वो जेरार्ड है। जेरार्ड ने ऐसा जानबूझकर किया, वो हमेशा ऐसा ही करता है।
मैं बे
जेरार्ड है कौन?
जेरार्ड पीटर, तुम और तुम्हारा बेवकूफों जैसा हेयर कट। कई बार चेतावनी दी है मैंने तुम्हें, प्रैक्टिस के दौरान पर्सनल झगड़ों से तुम दूर रहो।
मुझे नहीं पता था कि एक ही झटके में हाथ टूट जाएगा।
दिल तो करता है दो हाथ लगाऊं। पक्का तुमने जानबूझकर नहीं किया?
नहीं किया।
मास्टर, जेरार्ड गर्ल्स के साथ गलत व्यवहार करता है। लगता है कि वो गर्ल्स से लड़ना चाहता है। वो मारिया और रिया से बहुत बुरी तरीके से बात करता है।
आखिरी वार्निंग दे रहा हूं।
बेटी, तुम वापस कब तक आओगी? रात ज्यादा देर तक मत घूमना। माइकल को पता नहीं अपनी देखभाल कैसे करनी है। तुम्हारा मोबाइल है ना तुम्हारे पास?
पापा, माइक उतना भी बुरा नहीं है।
हाँ।
मेरे पास मेरा फोन है।
Okay, bye.
bye
आओ आओ आओ, जल्दी।
क्या हुआ?
अरे इस तरफ चलो।
हाँ भागेगा।
कहाँ भाग रहा है?
रुक जा।
किधर गया वो?
किधर गया?
उधर देखो, उधर
गया वो।
तुम भागे क्यों? और वो तुम्हें मार क्यों रहे थे?
एक राजनेता को एक्सीडेंट के बाद यहां लाया गया था। मैंने उसे बस एक इंजेक्शन दिया और वो मर गया।
इंजेक्शन?
अरे ये इंजेक्शन की गलती नहीं है, कैजुअलिटी में ऐसा होता ही रहता है। कुछ लोग राहत महसूस करते हैं सिर्फ अगर वो डॉक्टर को मारेंगे तो। हालांकि ये उनकी पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
मतलब डॉक्टर का काम काफी रिस्क भरा है, लेकिन तुम भी तो उसे मार सकते थे ना?
हम ईसाइयों ने बाइबल से नहीं सीखा है कि दूसरा गाल दिखाना जब हमें एक गाल पर थप्पड़ मिलता है।
बाइबल हमें सिखाता है आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत। यहाँ तक कि जीसस ने भी एक छड़ी उठाई थी।
आहा, तो मुझे भड़का रही हो? लगता है फिर से मार खिलवाओगी।
लेकिन थप्पड़ खाने के बाद छुपना बहुत बुरी बात है।
वो लोग चले गए।
अच्छी बात है।
तुम ये सब क्यों कर रहे हो?
तुम यहाँ पर नहीं हो, डॉक्टर लोग हैं ना, जल्दी सीख जाओगी। तुम औरत हो इसलिए तुम्हें छूते नहीं है, वरना थप्पड़ तो मार ही देते हैं।
अगर वो मुझे छुएंगे तो मैं कंप्लेन कर दूंगी।
वैसे हम उन्हें जितना ठीक करते हैं, भगवान उससे टेन परसेंट लोगों को वापस ले लेता है, और जो तीन प्रतिशत रिश्तेदार हैं वो डॉक्टर को मारने के बाद हॉस्पिटल छोड़ते हैं।
माइकल, और वो बात जो मैंने तुम्हें।
आ, आ, कौन सी बात? चुप रहो डॉक्टर। क्या? जी
वो तुमसे क्या पूछ रही थी?
आ, वो डॉक्टर मुझे पसंद करती है, मैं स्मार्ट हूँ, I love you वगैरह ऐसा रोज कहती रहती है।
ओह गॉड, उसने प्रपोज किया?
क्या? वेल, प्रपोज मुझे इस हॉस्पिटल में रोजाना तीन से चार मिलते ही हैं।
सपने में हो सकता है। वैसे मुझे वो पसंद आई।
हाँ,
हम्म,
तुम सच में उसे पसंद करती हो? हम्म, फिर तुम उससे शादी कर लो, समझ गई? बड़ी आई पसंद आ गई बोलने वाली।
हाँ, बहुत ही एक्साइटेड थी मैं। मैंने खुद देखा था। ओह हाय।
हाय, कैसी हो तुम?
मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो?
वो है एना, मेरा सपना, मेरी आशा और मेरी लाइफ। पिछले तीन सालों से हमें एक दूसरे से प्यार है।
माइक तुम्हारी गर्लफ्रेंड है और तुमने मुझे बताया नहीं।
<laughs> तुम्हें मेरे बारे में बहुत कुछ जानना बाकी है।
ओह,
मुझे नहीं अच्छी लगी वो।
Just jealousy.
तुम आज बहुत खूबसूरत लग रही हो।
Thank you.
Hi.
हाय, एक मिनट। हाँ
हाँ हाँ ठीक है, कैरी ऑन।
हाय।
हे <laughs> हाय।
ये
हाँ मुझे पता है, Jenny, Jennifer.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Anna. Happy birthday to you.
Thank you, thank you.
Will you marry me? Anna, will you marry me?
हाँ?
क्या है ये माइकल, इतने अच्छे दिन को तुमने खराब कर दिया।
आ, ये तुम क्या कह रही हो?
You know what, मैं और वर्गिस एक साल से रिलेशनशिप में हैं।
हाँ, वर्गीस?
यस।
तो हमारे बारे में क्या?
हमारे बीच कुछ भी नहीं है।
हाँ,
पता है, हम दोनों के रिलेशनशिप में मैं कभी सेटिस्फाइड ही नहीं थी, और चेंज किसे पसंद नहीं है। <laughs> माइकल, तुम्हें मुझसे ज्यादा अच्छी लड़कियां मिल जाएंगी और हम ना हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे। हुँ? <laughs>
ये क्यों लगाया?
अरे तो बाद में साफ कर लेना ना। <laughs>
छोड़ दिया। वर्गीस, उसे वर्गीस क्यों पसंद आ गया? क्या समझती है अपने आप को? मेरी बदकिस्मती कि मैंने उसे अंगूठी देना जरूरी समझा, मेरा पैसा भी चला गया। वैसे भी मुझे उसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी, मैंने बस यूं ही ट्राई किया था।
तुम सैड हो?
हाँ, सैड क्यों?
कुछ दिनों बाद अपने आप पता चल जाएगा।
लेकिन वो कैसे?
लड़कियां तुम्हें धोखा दे रही है, इतना सेंस तो तुम में चाहिए।
देखना, मेरी जिंदगी में कोई और लड़की नहीं होगी।
अरे ऐसा मत कहो, तीन चार लड़कियां तो हर रोज प्रपोज करती हैं, बस उनमें से एक को सिलेक्ट करना है।
ए, बहुत ज्यादा हो रहा है। हाँ,
क्या अब हम घर चले?
मैं नहीं आ रहा।
पापा की वजह से ना?
आ, बस नहीं आ रहा हूँ।
क्या पापा मुझसे प्यार करते थे माइक?
तुमसे प्यार करना तो उन्हें बहुत अच्छा लगता था। जब से पापा की मौत हुई है, ऐसा लगता है मेरे साथ कोई नहीं है।
हम सब हैं तुम्हारे साथ, मैं हूँ, मम्मी है। पापा की मौत कैसे हुई थी?
पापा, मैं ड्राइव करूं क्या?
<laughs> इतनी जल्दी? हाँ। <laughs> आराम से आराम से, धीरे धीरे। हाँ, लेफ्ट लेफ्ट। हाँ हाँ हाँ, अब इसे सीधा पकड़ो। हाँ सीधा करो। हाँ?
पापा, ये मेरे पति की ही गलती थी। उन्होंने ऐसी बेवकूफ़ी क्यों की? माइक को ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगर उसने ऐसा ना किया होता तो आज मेरे पति मेरे साथ होते। वो अपने ही पिता की मौत की वजह बन गया। मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। मैंने उसे एहसास दिलाया कि उसी की वजह से उसके पिता की मौत हुई। <laughs> उसके बाद मेरा बेटा मेरे साथ नहीं रहा।
वो कितना दुखी होगा।
फिर वो किसी के करीब नहीं गया, किसी से बात नहीं की।
तूने अपने पापा को मारा क्या?
हमें सच बात बताओ, क्या तुम्ही ने अपने पापा को मार दिया? इसका मुंह मैं खुलवाता हूँ।
उनके बीच एक रैट है।
हम्म, रैट है?
हाँ, चूहा।
तुम पागल हो गए हो, चलो सो जाओ।
रैट का मतलब होता है जासूस, जो पुलिस को इन्फॉर्मेशन देता है। कोई है जो सर को कॉल करके इन्फॉर्मेशन देता है, वो कौन हो सकता है, ये पता लगाना है।
पता लगा के कोई फायदा है क्या?
फिलहाल जितनी भी इन्वेस्टिगेशन हो रही है वो सिर्फ ईसा सर के हिसाब से ही हो रही है और उससे हमें कुछ ज़्यादा फायदा नहीं हो पाया है।
मतलब तुम कार्यकर्ता बनना चाहते हो जो नेता से बड़ा हो।
तुमसे बात करना फिजूल है,
तुम तो बस उसके साथ घूम सकते थे और उसकी बात सुनते थे, है ना? पर अगर तुम चूहे को पकड़ना चाहते हो तो तुम्हें बिल्ली बनना होगा। इसका मतलब तुम्हें इस सोच से बाहर आना होगा कि तुम एक शेर हो।
तुम सो जाओ, गुड नाइट।
इंफॉर्मेशन निकालना चाहते हो तो तुम सर के कॉल डिटेल्स क्यों नहीं चेक करते?
हाँ, ये सही है।
बेस्ट है, तुमने इस बारे में क्यों नहीं सोचा?
मैं सिंपल तरीकों के बारे में नहीं सोचता।
हम्म।
सर आप जो कर रहे हो उसकी सीरियसनेस को आप समझते हैं ना? And I feel something is fishy.
Good morning sir.
Morning.
मुझे उस किलर का पता चल गया है। मैं रैट की तलाश में था, लेकिन ऐसा कोई है ही नहीं सर। सर के मुताबिक मैंने जो किया वो वास्तव में बुरा होना चाहिए था। सर को जो कॉल करके इंफॉर्मेशन देता है वो एक डॉक्टर है, Doctor Michael. Star Care hospital में वो डॉक्टर कैजुअल्टी डिपार्टमेंट हैंडल करता है। उसने सर को उस लोकेशन से कॉल किया था जहां पे पैट्रिक को गोली मारी गई थी। मेरे शक के अनुसार किलर वो डॉक्टर ही है। पैट्रिक को शूट करने के बाद डॉक्टर हॉस्पिटल पहुंचा। पैट्रिक को सर उसके पास अधमरी हालत में ले गए थे और उसने पैट्रिक को बहुत ही आसानी से मार दिया। मोबाइल सिग्नल से उसके मूवमेंट साफ दिखाई दे रहे हैं। माइकल सर से, सर माइकल से अक्सर कांटेक्ट करते रहते हैं।
हम्म
अब आप ही बताइए, इसमें सर का क्या रोल है? आपने मुझे इस नाटक का गवाह क्यों बनाया सर?
मैंने तुम्हें अंडर एस्टिमेट किया। तुम में ढूंढने की जिज्ञासा है जो ज़्यादातर औरतों में पाई जाती है। नहीं तो किलर की तलाश की बजाय तुम इन्फॉर्मर्स की तलाश नहीं करते।
अपनी परछाई पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए। जैसे ही रोशनी दिखाई देती है वो परछाई गायब हो जाती है।
Are you challenging me?
No sir, I just want to know the truth.
कुत्ता पैर उठाकर मूतता है और फिर उसे वापस सूंघता है ताकि रास्ता ना भूल जाए। अभी जो तुम कर रहे हो वो यही है।
डॉक्टर माइकल को हम कस्टडी में लेने वाले हैं, क्योंकि मुझे लगा कि सर भी इसमें इन्वॉल्व हैं, इसलिए मैंने बड़े अधिकारियों से परमिशन ले ली। अगर आप मेरे शक का सही जवाब देते हैं तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर सकता हूं।
देखो, मैं तुम्हारे डाउट्स को क्लियर करने वाला कोई टीचर नहीं हूं। हाँ, सरकारी ऑफिस में धूम्रपान के लिए मुझ पे केस जरूर कर सकते हो। जाओ कर दो।
एक मिनट सर। कुत्ता अपने दोनों हाथ उठाकर पैरों पर खड़ा होता है, किस लिए यह बताने की जरूरत नहीं है। I am sorry sir. Sir आप अभी पुलिस कस्टडी में हैं।
I said you have your own limitations.
<laughs> Sir, आप अभी वहीं खड़े हो जहां आप पहले थे। डॉक्टर को कस्टडी में लेने से चीजें बिगड़ सकती हैं।
Okay, सभी एक्शंस को रोक दो। माइकल को कस्टडी में मत लेना। I will tell you the whole story, his story, history of Mikhail.
Sir.
हाँ अशोक, फिलहाल कार्रवाई रोक दो।
Okay sir.
तुम्हारी कंप्लेंट से मास्टर मुझे निकाल देगा क्या? हैं? रुको, तू चैंपियन है क्या? तो फिर मुझे हरा, फिर तू चैंपियन होगी। आजा। हाँ हाँ।
जेरार्ड, मुझसे दूर रहो।
कैसे कमजोर होते जा रहे हो, ठीक से खाते क्यों नहीं? तुझे देखकर कोई कहेगा कि तुम अच्छे खानदान से हो। मैं कहती हूँ खा लो, ये लो एक अंडा रोज खाया करो। मैं कहती हूँ खाना।
तुम्हें हुआ क्या है बेटा?
With energy consumption being the buzzword in developing economies around the world, fears of an energy crisis looming ahead are not totally unfounded. Gerard?
Hmm?
Silence! The non-renewable nature of fossil fuels makes complete dependence on these for future energy needs a very dicey affair. Renewable energy sources are the best friend.
ये कुछ खा भी नहीं रही, क्लास भी नहीं जाना चाहती है। मैं क्या करूं?
तुम ऐसा क्यों कर रही हो जेनी? वो जेरार्ड तो बेवकूफ था, उसके लिए तुम
ये सब ये सब मेरी वजह से हुआ। मुझे उसके साथ लड़ना नहीं चाहिए था।
नहीं, जेरार्ड ने तुम्हें उस दिन चोट पहुंचाई थी और तुमने जवाब दिया।
उस लड़के के फादर यहाँ आए हैं।
तुम बिल्कुल चिंता मत करो, कल से एक अच्छी बच्ची की तरह स्कूल आ जाना, ठीक है?
तू उदास क्यों है बेटी? देखो, वो मेरा बेटा था, लेकिन मैं दुखी नहीं हो रहा। मेरे बेटे ने गलती की, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि उसने ऐसा किया क्यों। दुखी रहा होगा वो, जलील हुआ होगा वो। जीतने की आदत रही है ना उसे हमेशा ही। क्या उस वक्त मेरा बेटा रोया था? हाँ, मरने से पहले वो जरूर रोया होगा, है ना बेटी? इसमें तेरी कोई गलती नहीं, मैं सच कह रहा हूं। जब तेरी गलती है ही नहीं तो तू इतनी दुखी क्यों है? हाँ, देख बेटी, तू एक अच्छी लड़की की तरह स्कूल जा। स्कूल जाने के बाद तुझे एक मेरा काम करना होगा। कोई जल्दी नहीं है, आराम से करना। स्कूल जब जाने लगोगी और नॉर्मल हो जाओगी, तब तुम्हें मेरा वो काम करना होगा। जिस जगह से जेरार्ड ने छलांग लगा के आत्महत्या की थी, तुझे उसी छत पर जाना होगा और वहां से कूदना होगा। क्या तुम वो करोगी जो मैंने कहा? हम्म, तुम्हें तो यह करना ही होगा, तभी मुझे सुकून मिलेगा। किसी को बताने की जरूरत नहीं है, मम्मी, स्टेपफादर या कोई और। और अगर तुमने किसी को बताया तो वो सब मारे जाएंगे। क्या तुम मेरे लिए ऐसा नहीं करोगी? मेरे लिए ना सही, जेरार्ड के लिए।
Water scarcity and the need for water conservation and management. Given the abundance and renewability of water, it is difficult to imagine that we may suffer from water scarcity. The moment we speak of water shortages, we immediately associate it with regions having low rainfall or those that are drought prone. We instantly visualize the deserts of Rajasthan and women balancing clay pots.
वो मेरी बच्ची का पीछा कर रहा है, उसे डरा रहा है। रात रात भर घर के बाहर इंतजार करता है, जहां जाती है उसका पीछा करता है। आपको कुछ करना होगा। ऐसा चलता रहा तो वो स्कूल जाने से मना कर देगी। काफी डरी हुई है वो।
वो मेरी बच्ची को इस तरह क्यों डरा रहा है? आखिर उसकी गलती क्या है?
मुझे जेनिफर से बात करनी पड़ेगी। उसने तुमसे क्या कहा?
उसने कहा कि जेरार्ड की तरह मुझे भी स्कूल की टेरेस से कूदना होगा। मुझे उससे बहुत डर लगता है।
तुम इतना डर क्यों रहे हो जेनी?
अगर मैं नहीं कूदी तो वो मम्मी पापा को मार डालेगा।
<laughs> ए, वो एक पागल आदमी है।
हाँ?
जेरार्ड स्वर्ग में तुम्हारा इंतजार कर रहा है, इसलिए उसने जो कुछ कहा है उसे मान लो।
अरे क्या हो गया है तुम्हें?
कुछ नहीं।
ये तो किस्मत थी उस लड़की की, उसके लिए तुम क्यों दुखी हो रही हो?
वो बात नहीं है।
तो फिर
तुम्हें बताकर क्या करूं? तुम मेरी मदद नहीं कर सकते माइक। ये मेरी गलती है, मैं इसकी जिम्मेदार हूँ।
क्या बात कर रही हो तुम? क्या गलती है तुम्हारी? जेनी,
चलते हैं, क्लास शुरू होने वाली है।
तो क्या वो लड़की कूदी सर?
तुम यहां कितने टाइम से हो इस क्राइम ब्रांच में?
दो महीने हो गए हैं sir.
I still not have understood you so far. तुम्हारे रिकॉर्ड्स अच्छे थे इसलिए मैंने तुम्हें अपनी टीम में ले लिया।
आपके लिए वो सामान हमेशा रहेगा सर।
वो तो है।
हेलो,
चूहा मिला क्या?
सर मैं अभी आता हूँ, मेरी बीवी है।
या जाओ।
हम्म।
वो जो भी कह रहा है उस पर विश्वास मत करो, कहीं तुम फंस ना जाओ। उसकी पूरी बात सुनो और देखना कहीं कोई साजिश ना हो। अपनी नौकरी ना खो बैठना। कोई जरूरत हो तो मुझे कॉल करना।
<laughs>
बाकी कहानी मैं बताता हूं। जेनी!
माँ, मैंने आपका हिस्सा अकाउंट में भेज दिया है। इस महीने बिजनेस अच्छा नहीं रहा है, उसके लिए मुझ पर चिल्लाना मत।
लेकिन बिजनेस अच्छा चल क्यों नहीं रहा है? हुँ?
जानती हो ना मेरा बेटा हाल ही में मरा है, इसीलिए ध्यान नहीं दे पाया।
बेटा खोने का गम है या बिजनेस का?
दोनों का। मैं कुछ ही दिनों में बिजनेस संभाल लूंगा। फिलहाल मुझे सेंट एंथनी चर्च में गरीब बच्चों को खाना खिलाना है।
लेकिन ऐसा करने से क्या फायदा होगा?
जब मैं अपने जेरी को कुछ खाते हुए देखता था, मुझे बहुत अच्छा लगता था माँ। अगर मैं उसके लिए कुछ खरीदता था और वो उसे पसंद करता था तो मैं गर्व से भर जाता था। और तब मैं उससे पूछता, क्या तुझे ये पसंद है? फिर पूछता, मैंने जो तेरे लिए खरीदा वो तुझे पसंद है? फिर वो कहता, हम्म। मैं दोबारा उससे पूछता, तब तो वो चिढ़ जाता, कहता पापा चुप हो जाओ, मेहरबानी करके ये सवाल दोबारा मत पूछो। वो जब ऐसा कहता मुझे अच्छा लगता था। माँ, जब हम किसी को खो देते हैं ना, तब उसकी कीमत का एहसास होता है। जब वो हमारे पास होता है हम उसकी अहमियत नहीं समझते, जाने के बाद पता चलता है। मैं इतनी देर से रो रहा हूं, क्या आपने कभी भी मुझसे पूछा कि तुम रो क्यों रहे हो? तुमने मुझसे एक बार भी नहीं पूछा मां। सुनो मां, मां सुनो मां, अचानक मैं भी किसी दिन अगर आपको छोड़कर चला गया तो क्या होगा मां?
क्या हुआ? वहां तो कोई नहीं है।
मुझे पता है कि तुम मुझसे ही नाराज हो। मुझसे गलती तो हुई है। अपनी माँ की सारी गलतियों को माफ कर दो बेटा। मैंने तुम्हें चोट पहुंचाई है, तुम्हें बहुत दुख दिए हैं, लेकिन कुछ भी जानबूझकर नहीं किया। ये क्रिसमस अपने घर एक साथ मनाते हैं। हाँ, मुझे तुम्हारी जरूरत है, हमें तुम्हारी जरूरत है माइक। क्या तुम मेरी बात सुन भी रहे हो? प्लीज अपनी माँ को माफ कर दो बेटा।
प्लीज बस करो, मैं ये सब नहीं सुनना चाहता। It's not my mistake.
I know, वो हमें मार डालेगा।
जेनी और उसकी मम्मी सच में डर गई होंगी।
जेनी कह रही है कि वो हम सभी को मार डालेगा।
क्या तुम्हें डर नहीं लगता?
ये डर नहीं है, पता नहीं करना क्या है।
सर, एक एक्सीडेंट केस आया है।
हाँ।
ये क्रिसमस अपने घर एक साथ मनाते हैं। हमें तुम्हारी जरूरत है माइक।
एनसी अगर जिंदा होती तो तुम्हें यहाँ पर देखकर बहुत खुश होती। हमारे अंदर जो खुशियाँ हैं जितनी जल्दी हो सके आपस में बांट लेनी चाहिए। कल क्या हो किसी को नहीं पता। कोई भी तुम्हारे माता पिता की जगह नहीं ले सकता, है ना माइक?
वो हमारे परिवार को तबाह कर रहा है। जेनी ने आपको नहीं बताया? माँ और एंथोनी को मारने की वो धमकी देता था।
एक ब्राउन कलर की कार ने उन्हें मारा। एक्सीडेंट था ये। वो कौन था ये साबित करने के लिए सबूत नहीं है।
आप और मैं दोनों जानते हैं कि वो कौन है।
<laughs> जॉर्ज पीटर, मैं उसका कुछ नहीं कर सकता।
तो फिर आप वो जोकर क्यों बन रहे हो जो लोगों की रक्षा करने का दावा करता है?
तुम एक काम करो, उसके पैरों पे गिर जाओ, पैर पकड़ के माफी मांगो, शायद वो माफ कर दे। मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता।
अगर तुम्हें कुछ करना है तो ये पता करो कि तुम्हारा बाप कौन है।
मुझे बाप की गाली देता है? दोबारा गाली दी तो इससे बुरा हश्र करूंगा। हम्म, यह एक पेन किलर है, खरीदो और खा लो।
इससे भी भारी डोज मैं तुम्हें दूंगा।
मैं किसी को सताना नहीं चाहता, शांति से रहना चाहता हूं, लेकिन मैं चैन से रह नहीं पा रहा हूं। मैं उस लड़की के लिए गलत नहीं सोचता, पर आंखें बंद करते ही मेरा जेरी मुझसे कहता है, पापा उससे भी छलांग लगवाओ जैसे मैंने लगाई। मेरी प्रॉब्लम क्या है डॉक्टर?
मानसिक बीमारी।
हाँ, यह मुझे अच्छी तरह से पता है, इसीलिए मैं आपको दिखाने आया था डॉक्टर।
<laughs> मेरे पास तुम्हें लोगों को टॉर्चर करने से रोकने की कोई दवा नहीं है।
डॉक्टर, आपको मुझे संभालना होगा, काउंसलिंग करनी होगी। क्या एक हफ्ते में ऐसा हो पाएगा?
शांति और संयम के साथ जीवन जीने की कोशिश करो। तुम जो तुमने खोया है वो वापस नहीं मिलेगा। कभी कभी तुम बाइबल पढ़ो और चर्च में भी जाया करो।
जब मैं बाइबल पढ़ता हूं तो यहूदी याद आते हैं जिन्होंने यीशु को क्रॉस पर चढ़ाया। फिर मन की शांति खो जाती है। उन्होंने गलत किया था ना?
जॉर्ज, ईश्वर से प्रार्थना करो, तुम्हें मानसिक शांति मिलेगी। ईश्वर तुम्हें सही रास्ता दिखाएंगे।
अगर ईश्वर का अस्तित्व है तो शैतान भी तो है ना? वही मुझसे ये सब करवा रहा है।
दूध के दांत अभी तेरे टूटे नहीं और तू शहर के डॉन से पंगा ले रहा है।
उस गाड़ी को चला दिया जिसने मेरी मां को मार डाला। आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत। मैं बदला लूंगा।
किसी अजनबी ने आके तुम्हें मारा और तुम्हें समझ नहीं आया कि क्या हुआ। जिसने तुम्हें मारा तुम उसे पहचान भी नहीं पाए। एफ I R में यही सब बातें लिख देता हूँ, समझ गए ना?
बेहतर झूठ ढूंढ कर तैयार रखो, तुम्हें जरूरत पड़ेगी।
<laughs> मुझे आग में खींचने की कोशिश मत करो।
आग को आग से ही बुझाना पड़ता है।
ओह जीसस।
नहीं, मिखाइल।
एक दिन मौत आएगी, याद रखे इंसान, इस जीवन काल के तेरे काम होंगे महान। अच्छे कर्म कर आलस किए बिना, एक दिन मौत आएगी, याद रखे इंसान। तेरे मामले में मैंने गलती की।
और तुम्हारे मामले में तुम्हारे पिताजी ने गलती की।
सर, जिस डॉक्टर की आप तलाश कर रहे हैं मैं उसे जानता हूँ।
Michael, doctor Michael वही है जिसने जॉर्ज को मारा। इस केस को हैंडल कर रहे हैं क्राइम ब्रांच के डी वाई एस पी। मैंने उनको रिपोर्ट दी है।
क्या तुम्हें थोड़ी भी शर्म नहीं है? जो तुम्हें खिलाता है उसके प्रति तो वफादार रहो।
मुझे बताओ उसके साथ क्या करना है।
हाँ, ये सब कुछ मिखाइल नहीं कर रहा है, अज़राइल कर रहा है।
जो तुम्हें धमकी देता था, जॉर्ज पीटर की हत्या कर दी गई है। डॉक्टर कह रहे हैं कि हत्या के लिए एक तरह का सर्जिकल ब्लेड इस्तेमाल किया गया है।
आप कह रहे हैं माइकल ने ये किया है?
माइकल अब यहां नहीं रहता क्या?
नहीं।
आ, माइकल के फादर जॉन, वो मार्शल आर्ट के ट्रेनर थे ना?
हाँ थे।
हम्म।
आपके कहने का मतलब क्या है?
क्या माइकल ने मार्शल आर्ट सीखा है?
हाँ, बचपन में।
मैं माइकल से बात करना चाहता हूं।
तुम्हारी लाडली बहन जेनी तुम्हें फोन कर रही है। मैं जवाब देता हूँ।
जवाब मैं खुद दूंगा। जेनी,
तुम अभी कहाँ हो? पुलिस घर पे आई है। Mike, why did you do this?
Easa ने भी छड़ी का इस्तेमाल किया था।
Mike, what are you doing?
Don't worry, I know what I am doing.
Are you busy?
Yes dear.
Your brother will be back. Bye dear.
Good morning sir.
हम्म, क्या आप मुझे कस्टडी में लेने आए हैं?
अब मैं न्याय की तरफ हूं सर। मुझे अब एहसास हुआ है कि न्याय और कानून दो अलग चीज़ें हैं। सर, जॉर्ज को ख़त्म करने की ज़रूरत माइकल को थी, लेकिन पैट्रिक के साथ माइकल की तो कोई व्यक्तिगत दुश्मनी नहीं थी, फिर उसने पैट्रिक की हत्या क्यों की? इसकी वजह क्या हो सकती है?
मैंने उससे कहा कि अगर शांति चाहिए तो हमें पैट्रिक को भी मारना पड़ेगा, because he is playing a double game. दोनों गिरोह के लिए सलाहकार बनता था, वो शकुनी था, लेकिन मैं वहां गलत हो गया। शुगर
वन।
कैंसर जो कोशिकाओं की तरह बढ़ता रहता है वो भले ही नष्ट हो जाए, लेकिन ये हमेशा जारी रहेगा। Only a specialist doctor can burn the cancer cells in a better way, and he is.
George Peter की मौत के लिए जो इंसान जिम्मेदार है उसे ढूंढो और मार दो। That's my goal. ये काम मुझे पैट्रिक ने दिया था, अब उसकी कीमत देने वाला कोई नहीं है क्योंकि तुमने उसे मार दिया। मैं पहले से ही वफादार हूं, इसलिए अपना काम कर रहा हूं। तुम्हारी सिस्टर क्यूट जेनिफर को खत्म करने जा रहा हूं। चिंता मत करो, मैं उसे जल्दी से मार डालूंगा बिना किसी दर्द के। तब सिर्फ तुम्हें दर्द होगा, ये मेरी मजबूरी है। क्या तुम जानना चाहते हो किसी को जल्दी कैसे मारना है बिना दर्द के?
जिस ब्लेड को तुम्हारी मेजर आर्टरी में घोंपा गया है, तीन मिनट के अंदर ही इंटरनल ब्लीडिंग की वजह से तुम्हारी धड़कनें रुक जाएंगी, तुम्हारी आंखें खुली रहेंगी जब तक तुम्हारी नसों में से खून बहना रुक नहीं जाता। तुम कुछ समझ ही नहीं पाओगे। हुँ? बिना दर्द के मारना इसे कहते हैं।
अच्छा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ये ओ पी डी कब से शुरू किया? बेवकूफ, तुम्हारी असलियत सामने आ गई। मैं पहले ही जानता था तुम्हारी नीयत में खोट है।
इस मामले पे बहुत ध्यान देने की जरूरत थी सर.
आखिरी बार समझा रहा हूँ, इसके बाद समझाऊंगा नहीं। जो करूंगा वो सह नहीं पाओगे। ये तुम्हारे लिए लास्ट वार्निंग है।
सर अब फाइनली क्या होगा? एक अंडरवर्ल्ड जो हर एक को एक गैंग वार में मारता है, वही ना?
हाँ सही कह रहे हो।
जहां तक मैंने सुना अपने बड़े भाई जॉर्ज पीटर की तुलना में मार्को और ज्यादा खतरनाक है।
हम्म, अगर उसे उसको मारना होता तो मार्को अब तक ऐसा कर चुका होता। वो बस उसे घायल करके, उसे चोट पहुंचाकर उसे परेशान कर रहा है, यही उसका लक्ष्य है।
He looks too mysterious. जल्दी कैजुअल्टी में लेकर जाओ।
जी सर। सर मुझे एक और डाउट है।
तुम्हारे डाउट्स अभी खत्म नहीं हुए।
सर आप जो उसकी इतनी मदद कर रहे हैं, ये डॉक्टर माइकल कौन है और आपका उससे क्या संबंध है?
तुम उस जांच में कितनी जानकारी हासिल कर चुके हो अब तक?
डॉक्टर माइकल मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई कर रहा था। सर मेडिकल कॉलेज के सी आई थे। मैं और कुछ नहीं जानता।
Yes, I know him. मुझे लोकल पुलिस से एक रिपोर्ट मिली और मैंने बिना किसी योजना के शुरुआत कर दी। हर किसी के सामने, खासकर अपनी बहन के सामने, मिखाइल भोला भाला इंसान था, लेकिन is this mic? जो मैंने वहां देखा, एक स्मार्ट मेडिकल स्टूडेंट जिसे मैं जानता था, Michael.
Cerebrum, cerebellum and the brainstem. The cerebrum consists of uh, cerebral hemispheres. This forms the largest part of the brain. It's situated above the other brain structures.
नेक्रोफिलियक, हिंदी में कहा जाए तो लाश के साथ सेक्स करने वाला।
नहीं, ऐसा मत कहिए सर, ये मेरा छोटा भाई है, मेरा भाई जिसे मैंने पाला। सीनियर गैंग के साथ उसका दो दिन पहले एक झगड़ा हुआ था।
सारे स्टूडेंट्स इसके खिलाफ हैं और कैंपस में पुलिस के ज्यादा देर रहने से प्रॉब्लम और बढ़ेगी।
देखिए सर, इसके खाने में ड्रग्स मिलाया गया था और बेहोशी की हालत में उन्होंने इसे वहां लिटा दिया। ये कल शिकायत दर्ज करेगा। सर, इसे पुलिस को सौंप देना चाहिए, बाकी मैं संभाल लूंगा।
हम्म।
ए, ए, पीछे पीछे
पीछे हटो।
पीछे हटो तुम सब।
गाड़ी वापस कर दूंगा। चल चाबी दे दे।
ए, समझ में नहीं आया, ये हमको गाड़ी नहीं देने वाला।
ए साइको, मुझे ये गाड़ी चाहिए।
Sorry,
Patricide, give me the key.
वापस मुझे वही बोला तो तेरी टांगे तोड़ दूंगा।
जिसने अपने पिता की हत्या की हो उसे पेट्रीसाइड नहीं तो क्या एंजल बुलाऊं? पेट्रीसाइड।
सुना है गाड़ी मांगने पर हमारी टांगे तोड़ दोगे? जलाओ इसे। ओ, जलाओ इसे। अरे जलाओ ना यार।
और से तुझे कोट पहनने की जरूरत नहीं है। अगर किसी ने पूछा तो बोलना कि सीनियर्स को दे दिया।
अगर तुम कंप्लेंट करोगे तो केस बनेगा और वो केस हम पक्का हार जाएंगे। पुलिस का कैंपस में प्रवेश करना प्रतिबंधित है। उनसे वापस मार खा सकते हो। बाजार और कैंपस का एक नियम है, जो भी लड़ाई में जीतता है वो हीरो बन जाता है और हर जगह राज करता है। तो तुमको उन्हें कैंपस के अंदर मारना चाहिए और उसके लिए तुम्हें जो भी मदद चाहिए वो मैं करूंगा।
इसके लिए जो ज़रूरी है मेरे पापा ने मुझे सब सिखाया है।
जहां डर खत्म होता है ना, वहीं से जिंदगी शुरू होती है।
ए, रुको रुको, वेट, हेलो, कौन हो तुम? क्या चाहिए तुम्हें?
घूर क्यों रहा है बे?
कुछ उधार देता हूं तो वापस ले ही लेता हूं।
ऐसे लोगों को तो मार देना चाहिए। खैर सर, क्या आपने आमिर की शिकायत के बाद केस दर्ज नहीं किया था?
नहीं, वो शिकायत करने के लिए नहीं रुका। अपमान सहन ना कर पाने की वजह से वो चला गया। वो एक डॉक्टर था ना, उसने कुछ दवाइयां खा ली और खुद को मार लिया।
Sorry sir.
तुम्हें लगता है मेरे साथ कुछ करने के बाद यहां से जा पाओगे?
जब तू सो रहा था तब मैं यहां पर आ गया और तेरे सामने से ही जाऊंगा। You are after all only a junior.
तुमने मेरे पिताजी को गाली दी, अब्राहम, वो एक मिस्टेक थी।
मेरे भाई को मारने के बाद मिस्टेक बोलता है। या I am gonna make a same mistake too. जिसने अब्राहम को मार डाला वो जिंदा घूम रहा है। क्या आपको शर्म नहीं आती? इससे बेहतर तो मर जाना है। वो हमारे बिजनेस को हड़प रहे हैं और आपके लिए यहां सब कुछ अच्छा हो रहा है। हम और टाइम वेस्ट नहीं कर सकते हैं। उसने पैट्रिक को भी मार डाला।
वो मार्को नहीं है।
वो चाहे जो भी हो, हम उसे खत्म कर देंगे। पापा करेंगे ना?
करेंगे। We have to.
Michael कहाँ है?
मुझे नहीं पता।
हम्म, Marco junior, heart, hmm, lungs, kidney, liver, pancreas. Blood test भी करना है ना? देखो, मैं इतना बेरहम भी नहीं हूं।
तुम क्या कह रहे हो और क्या चाहते हो?
गुस्सा मत करो, मैंने तुम्हें अपने साथ सोने के लिए तो नहीं कहा ना। माइकल कहाँ है? मैं उससे मिलना चाहता हूँ, जल्दी।
उसने कहा कुछ दिन दूर रहेगा, मुझे नहीं पता कहाँ है।
हम्म
I will inform the police.
मेरे लिए पुलिस की औकात इतनी ही है, बस।
ए, क्या हुआ? क्या हुआ तुम्हें?
यहाँ पे हर कोई पागल हो गया है। लोकल पुलिस से सिक्योरिटी मांगने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तुम कुछ समय के लिए दूर चले जाओ।
मैं किसी से नहीं डरता।
ये हीरोगिरी दिखाने का वक्त नहीं है। फिलहाल अपनी बहन के साथ किसी और जगह पर जाके रहने की कोशिश करो।
हेलो, यहीं बैठे हैं, दोनों ठीक हैं, पर तुम कहाँ हो?
क्या कर रहे हैं वो? मैं वहीं आ रहा हूँ।
हाँ,
कोई भी हो दरवाज़ा मत खोलना।
हम्म, हमारा वॉचमैन आया है।
जो कोई भी हो दरवाज़ा मत खोलना। हेलो, बुलशिट, उसका फोन नहीं लग रहा है।
Jenny, Michael, Jenny, Jenny!
दो किलोमीटर के दायरे में पुलिस उस गाड़ी को रोक लेगी। मैंने कंट्रोल रूम में इन्फॉर्म कर दिया है। हे! अंदर एक बच्ची है बेवकूफ, अगर उसे कुछ हुआ ना तो।
ये एरिया मेरे सर्कल में आता है। अगर पुलिस पे गोली चलाएंगे तो हम छोड़ देंगे क्या?
Sir, शहर के सात किलोमीटर के दायरे में हमारे पास केवल इन पाँच सौ मीटर का कवरेज नहीं है, जबकि हम वैन की स्पीड जांच करते हैं। उन पाँच सौ मीटर के अंदर उन्होंने बच्ची को किसी और गाड़ी में डाल दिया होगा सर।
माइकल की कॉल्स को ट्रैक करो।
सर।
माइकल, ये फोन हॉस्पिटल में किसी ने दिया। इसमें जो नंबर सेव्ड है उस पर कॉल करने के लिए कहा है।
माइकल, तुमने एक जंग की शुरुआत की जबकि कोई परेशानी नहीं थी।
तुम मेरे रास्ते में आए।
अगर तुम अपनी बहन चाहते हो तो उसके लिए मार्को का बेजान शरीर मुझे दिखाओ।
अगर तू मार्को को नहीं मार पाया तो इस लड़की को देख भी नहीं पाएगा।
और पुलिस वालों को इस खेल और खेल के मैदान से दूर रखना हम दोनों के लिए यही बेहतर होगा।
माइक,
मैं कहीं भी आ सकता हूं। Jenny, Jenny, Jenny,
Roncy!
Jenny.
रुक जाओ, रुको, रुक जाओ, ऐसा मत करो, रोको, रोको, देखो ऐसा मत करो, रोको, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ।
डिक्की में एक और है।
चल चल बाहर बाहर आओ।
हेलो
हेलो, अब कैसी है वो?
She is okay, don't worry.
Hmm. Sir के लिए गाड़ी और दवाइयां हैं।
तुम इतने भी बड़े डॉक्टर नहीं हो कि दवाइयां लिख सको। इसका डोज काफी ज्यादा है।
अरे हम धीरे धीरे कम से कम थोड़ा ग्लूकोज तो दीजिए।
क्या कोई मर गया है?
अरे जीजा सुनो।
अरे डॉक्टर ये ठीक नहीं हो रहा है, कब तक पड़े रहेंगे?
इसे हमेशा सर्दी रहती है।
अजनबी लोग थे वो, पांच छह लोग थे जिन्होंने मुझ पर हमला किया।
तो क्या आपने भी उन्हें मारा?
अगर वो एक दो लोग होते तो मैं भी उन्हें पलट के जवाब देता। अब अकेला मैं क्या कर सकता था?
हम्म
हम्म वो आपका ही आदमी है, डॉक्टर माइकल। उसी ने यह सब किया।
अच्छा, तो फिर तुमने उसका नाम पुलिस को क्यों नहीं बताया?
वो बहुत खतरनाक है। उसने जॉर्ज, पैट्रिक और मुर्गन को मारा है।
आ,
मैंने रिपोर्ट की तो मुझे भी मार डालेगा। अच्छा होगा उसके असली रूप को पहचान लो, नहीं तो तुम भी प्रॉब्लम में फंस सकते हो।
हाय, मुझे पहचाना क्या? मैं जेरार्ड का चाचा हूं। तुम सोते वक्त बिल्कुल खरगोश जैसी लगती हो। लेटी रहो।
हम्म,
तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
मैं इसकी जांच करने आया था। वो डॉक्टर कहाँ है? हमारे पेट में गंदगी होने के बावजूद हम बस जी रहे हैं। एक दिन अगर पेचिश हो जाए हम खत्म हो जाएंगे। सही है ना डॉक्टर? आह, एंथनी सर, आपको बच्ची के साथ रहना चाहिए। इसके आसपास गिद्ध मंडरा रहे हैं। तुम सो जाओ बेटा। माइकल, माइकल जॉन, जब तुम्हारे नाम के साथ पिता का नाम पुकारता हूं तब मजा आता है।
सॉरी, मैं नहीं बुला सकता क्योंकि मैं तुम्हारे पिता का नाम नहीं जानता।
मिस्टर मार्को, मैं तुम्हें कस्टडी में ले रहा हूं। हमारे पास एक बयान है कि अब्राहम को तुमने मारा, सो मेरे लिए इतना ही काफी है। मैंने तुम लोगों को कस्टडी में लिया है, इसकी कोई रिपोर्ट नहीं बनाई। आज की रात तुम एक दूसरे से लड़ सकते हो या फिर मार भी सकते हो। और विलियम, रिकॉर्ड के अनुसार you are not normal, तो चाहे कुछ भी हो, you will be safe.
बकवास बंद कर।
Don't shout. अपनी एनर्जी बचा कर रखो। मैं तुम्हें आज रात पीने या खाने के लिए कुछ भी नहीं देने वाला हूं। <laughs> एक रात तुम लोगों के आपस में लड़ने के लिए या बस किसी के सिर पर फावड़ा मारना जब वो सो रहा हो, भले ही किसी की मौत ही क्यों ना हो जाए, ये बहुत ही अच्छा होगा। <laughs> अगर मैं इस सब के लिए पीनल कोड का पालन करता हूं तो मैं अपना सम्मान खो दूंगा, और इसका एहसास होना जरूरी है, है ना? तो okay guys, have a bad night, fight each other, kill each other. तीन दिन उन्हें दिन और रात में फर्क ना पता चले।
सर।
ए, इसे क्यों फेंका? वो रिपोर्ट सबमिट कर दो।
जीजा जी,
हाँ ठीक है।
हाँ।
तुमको बुला रहा हूँ, तुमको कुछ दिमाग नहीं है? नैन मटक्का के लिए यही जगह मिला है। अरे वो सब छोड़ो और हमारे साले साहब का इलाज करो, मुंह छाटता है। देखो अगर हमारे साले साहब ठीक नहीं हुए ना तो बहुत बुरा होगा। तुम हमको नहीं जानते हो।
ए,
जीजा जी,
अगर इज्जत से पेश नहीं आया तो तेरा मुंह तोड़ दूंगा। चल निकल।
सच में जाता हूँ।
क्या हुआ, क्या परेशानी है?
आ, कोई परेशानी नहीं है सर।
कुछ भी नहीं है।
हाँ हम्म हाँ।
कूल, बी कूल। मुझे पता है माइकल इस हॉस्पिटल को अच्छे से संभाल रहा है। मेरी किसी बात पर नाराज तो नहीं हो ना?
अरे क्यों सर?
सही है, मुझ पे क्यों नाराज हो गए?
हाँ हाँ ओके सर।
तो थोड़ा जरूरी काम है, ठीक है?
Very bad boys. मुझे लगा था अब तक लड़के मर चुके होंगे। Okay, let the court decide.
Court एक गलत निर्णय होगा इंस्पेक्टर।
हम्म
ये गैर जमानती मामला नहीं है ना। मुझे सोना है, फिर जब मैं जागूंगा तो कुछ अधूरे काम निपटाऊंगा।
हम्म
मार्को को जमानत मिल गई।
सब कुछ कानून के हिसाब से ही होने दो।
तुम्हें क्या लगता है कि हमने जो किया वो बेवकूफ़ी थी?
नहीं सर, क्योंकि कानून और न्याय एक समान नहीं होते हैं सर।
क्यों?
मैंने एक छोटी सी इंक्वायरी की, सर के भाई आमिर की रैगिंग करने वाले गिरोह से कोई भी आज जिंदा नहीं है। इसी राज्य में कार एक्सीडेंट में उन चारों की मौत हो गई।
<laughs> You are a good investigator.
आज से सात दिन बाद एक बहुत पवित्र तीर का त्योहार मनाया जाएगा। ये एक अच्छा मौका होगा अपने दुश्मनों को खत्म कर देने का। तुम्हें ये बदला जरूर लेना होगा, तभी तेरी माँ को शांति मिलेगी।
उतरो जल्दी जल्दी।
चलिए चलो, see you soon, bye bye.
Bye. Bye. Mike, he's asking me to fly. Asking me to fly.
Jenny,
Mike.
Let's fight doctor. तुम्हारी बहन रेफरी होगी। अगर तुम मुझे यहां हराओगे <laughs> तो इसे वापस ले जा सकते हो। अगर तुम हारे तो ये यहां से कूद जाएगी। जेनी, हिलना नहीं जब तक हम में से कोई जीत न जाए।
Mike, Mike.
Jenny, count! Jenny, count! I say count!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Mike!
One, two, three.
तेरे हाथ की नसें काट दी हैं, ज्यादा जोश मत दिखा। तेरा खून बह रहा है। अगर जल्दी से मेडिकल ट्रीटमेंट मिलेगा तो तू बचेगा।
Help me. Help me. मैं तुम्हें कभी चोट नहीं पहुंचाऊंगा।
तुम इसकी हेल्प क्यों कर रहे हो? अगर ये बच गया तो फिर से हमें टॉर्चर करेगा।
मैं एक डॉक्टर हूं, भले ही वो कैसा भी इंसान हो, मैं बचाऊंगा।
उसके ऑर्गन्स डोनेट करके तीन लोगों की जान बचाई है। ब्रेन डेड है वो।
पश्चाताप के माध्यम से पापी को मुक्त करने के लिए मैं कोई भगवान नहीं हूं। पाप के भुगतान की कीमत मौत है। मैं हूं मिखाइल।